हाँ जी, नमस्कार दोस्तों। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया का जो फाइनल मैच होने वाला है भाई साहब, उसकी तैयारियाँ जोरों शोरों से शुरू हो गई हुई हैं। दोनों ही टीमें भाई साहब प्रैक्टिस मैच पे लग चुकी हुई हैं, लेकिन ऐसे में भाई साहब एज ए इंडियन थोड़ा सा यहाँ पे धक धक हो रहा है कि कहीं हमारी टीम फाइनल में 2003 की तरीके चोक तो नहीं कर जाएगी। ऐसे में भाई साहब ऑस्ट्रेलिया के कुछ खिलाड़ी धमकियाँ दिए जा रहे हैं। भाई साहब उनका स्टीव स्मिथ कह रहा है कि हम मैच जरूर जीतेंगे, उनका भाई साहब ग्लेन मैक्सवेल कह रहा है कि इनके ऑडियंस का फ़ायदा हम उठाएंगे। मतलब अलग-अलग लोग अलग-अलग चीज़ें बोल रहे हैं भाई साहब। मतलब टीम इंडिया को ये लोग मतलब वो समझ लिए हैं। जिसके बाद भाई साहब भारतीय टीम भी कम नहीं है। ऐसे में भाई साहब भारतीय टीम ने इन लोग को काफ़ी तगड़ा जवाब दिया है, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे अनुरोध है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपका एक लाइक हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करेगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको विस्तार से बताते हैं। देखो भाई साहब, भारत और ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच होना है। ये फाइनल मैच भारतीय टीम के लिए काफ़ी ही ज़्यादा अहम फाइनल मैच होने वाला है, क्योंकि इस फाइनल मैच में भारतीय टीम को बहुत सारे बदले लेने हैं। 2003 के फाइनल का, 2015 के सेमीफाइनल का, डब्ल्यूटीसी के फाइनल का, मतलब तमाम कई ऐसे और चीज़ें हैं जिनका भारतीय टीम को इस फाइनल मैच में बदला लेना है और ऑस्ट्रेलिया की टीम को इस मैच को हराना है। हालांकि इसके लिए भारतीय टीम की जो प्रैक्टिस है वो काफ़ी ज़ोरों शोरों से चल रही है और पिचेस को काफ़ी अच्छे तरीके से ध्यान में रखा जा रहा हुआ है, मतलब स्टेडियम्स को सजाया जा रहा है। सभी ही प्लेयर्स अपनी प्रैक्टिस काफ़ी अच्छे तरीके से कर रहे हैं, अलग-अलग गेंदबाजों से कर रहे हैं, वहीं अलग-अलग गेंदबाज अच्छे-अच्छे बैट्समैन से खेल रहे हैं। तो मतलब पूरा अच्छे तरीके से भारतीय टीम इस चीज़ में लगी हुई है और ऑस्ट्रेलिया की टीम से कह दिया हुआ है भाई साहब ठंड रखो भाई साहब, हम आ रहे हैं। वहीं भाई साहब दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया की टीम अलग-अलग बयान दिए जा रही है, कह रही है कि भारतीय टीम को हम डोमिनेट करेंगे। वहीं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है वो भाई साहब अलग-अलग बयान दिए जा रही है। वो कह रही है कि आ, मतलब उनका स्टीव स्मिथ अलग बयान दे रहा है, जोश हेजलवुड अलग बयान दे रहा है, डेविड वार्नर अलग चीज़ें बोल रहा है, ग्लेन मैक्सवेल भाई साहब आता है अलग बात बोल रहा है, और पैट कमिंस उनके जो कैप्टन है वो तो आखिरी लेवल की चीज़ें कर रहे हैं। भाई साहब ये लोग ये कह रहे हैं कि भाई साहब हम इस फाइनल मैच को जीतने वाले हैं, भारतीय टीम के ऊपर डोमिनेट करेंगे, हम इनके बॉलर्स के ऊपर प्रेशर डालेंगे और इनके बैट्समैन को हम अलग-अलग तरीके से आउट करने के मतलब जरिया ढूंढ रहे हैं। तो मतलब कह रहे हैं कि हम ये मैच भारतीय टीम को आसानी से हरा के इस फाइनल मैच को जीत जाएंगे। और भाई एक प्लेयर्स तो ये भी, और भाई कोई तो ये भी कह रहा था कि हम इंडियन क्राउड का फ़ायदा उठा के उन्हीं को ही इस मैच को हराएंगे। देखो भाई साहब मैं इस पे इतना ही कहना चाहूँगा, ऑस्ट्रेलिया वालों हमारी भारतीय टीम किसी से कम नहीं है। अभी तो मोहम्मद शमी ने ही एक मैच में सात विकेट लिया है, अभी बुमराह का विकेट आना बाकी है, मोहम्मद सिराज का विकेट आना बाकी है, रविंद्र जडेजा का विकेट आना बाकी है। भाई साहब जो टी जो कि भाई साहब तुम्हारे खिलाफ काफ़ी ही बेहतरीन प्रदर्शन करता है और मैच को जिताता है। तो भाई साहब इस बात को आप लोग नज़रअंदाज नहीं कर सकते। भारतीय टीम इस समय फुल फॉर्म में है, तो आप चाहे जितने भी कोशिश कर लीजिएगा भाई साहब ये Final Match India team ही जीतने वाली है। और इस मैच का मैं थोड़ा सा आप लोग को प्रिडिक्शन भी कर देता हूं कि इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से शुभमन गिल का सेंचुरी आएगा, विराट कोहली भी 50 से ज़्यादा रन मारेंगे, वहीं सूर्य कुमार यादव इस पिच पे छाए रहेंगे। इतना मेरा प्रेडिक्शन है इस मैच में। और वहीं जहां तक बात रही ऑस्ट्रेलिया के ओपनर्स की, तो ऑस्ट्रेलिया के दोनों ओपनर्स फ्लॉप रहेंगे। स्टीव स्मिथ बीच में चल सकते हैं और इनका मार्नस लबुशेन भी चल सकता है। बाकी भाई साहब ऑस्ट्रेलिया की टीम से भी कोई इतने बड़ा चांस नज़र नहीं आ रहा है हमारे प्रिडिक्शन के अनुसार, मतलब जितना मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ उस हिसाब से भाई साहब भारतीय टीम पूरे तरीके से डोमिनेट कर रही है ऑस्ट्रेलिया की टीम के ऊपर। ये मैच है सवा लाख, मतलब ये मान लो आप डेढ़ लाख बंदों के सामने, तो भाई इस चीज़ का भी प्रेशर ऑस्ट्रेलिया के ऊपर रहेगा और इस चीज़ से भाई साहब वो निकलने की कोशिश करेंगे, लेकिन हमारी जो क्राउड रहेगी वो भाई साहब इनको दबा देगी, मतलब कुछ ना कुछ तो प्रेशर डालेगी ही। तो यहाँ पर भी ऑस्ट्रेलिया का थोड़ा सा माइनस पॉइंट हो जाता है और भारतीय टीम का प्लस पॉइंट हो जाता है। देखो ऑस्ट्रेलिया की टीम भले ही अलग-अलग बयान दे रही हो, लेकिन इस मैच में जिसका सबसे ज़्यादा हक है वो है भारतीय टीम। हालांकि दोनों टीमें अहमदाबाद में पहुंच चुकी हुई हैं, मैंने आपको बता ही दिया हुआ है कि प्रैक्टिस वो अपना करना स्टार्ट कर दी हुई है। और भाई साहब इस Final Match में काफ़ी बड़े-बड़े दिग्गज दिग्गज लोग आने वाले हैं, यानी कि आपको सारे ही वर्ल्ड कप विनिंग कैप्टन्स आप लोग को इसमें दिखने वाले हैं। इसमें मतलब बहुत सारे परफॉर्मेंस भी होंगे, कई सारे सिंगर्स आएंगे, डांसर्स आएंगे और लाइट शो भी होगा, मतलब काफ़ी अमेजिंग होने वाला है ये Final Match. और ड्रोन शो भी होगा, मतलब इसमें जो जो चीज़ें भाई हो सकती हैं वो सारी चीज़ें इस Final Match में होंगी और, और, और ऑडियंस को काफ़ी ज़्यादा एंटरटेन कराया जाएगा।